आज से पौष महीने की शुरुआत हो रही है, जिसको आम बोलचाल की भाषा में पूस का महीना भी कहते हैं। कड़कड़ाती इस सर्दी में, कड़कड़ाती इस ठंडक में ये महीना आपके लिए बहुत सारे वरदान लेकर आता है और इस महीने के नियमों का अगर पालन किया जाए तो आप स्वस्थ भी रहेंगे, प्रसन्न भी रहेंगे और आपकी बहुत सारी मनोकामनाएँ पूरी भी होंगी। तो आज हम पौष महीने के बारे में क्या बात करने वाले हैं, चलिए पहले यही बताते हैं कि चाल चक्र में आज क्या खास है। चाल चक्र में आज बात करेंगे पौष महीने की महिमा के बारे में। पौष महीने में सूर्य की उपासना क्यों फलदायी होती है, कैसे करनी चाहिए। सबसे पहले ये जानते हैं कि पौष का जो महीना है, पौष का जो मास है, उसका महत्व क्या है। देखिए, अगर हम हिंदू पंचांग की बात करें, क्योंकि अलग-अलग तरह के पंचांग होते हैं, अंग्रेजी का कैलेंडर भी होता है, हिजरी के संवत्सर भी होते हैं, अलग-अलग तरह के पंचांग होते हैं। अगर हम हिंदू परंपरा के पंचांग की बात करें तो दसवें महीने को पौष कहते हैं। चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, अगहन यानी मार्गशीर्ष और उसके बाद पौष। तो हिंदू पंचांग के दसवें महीने को पौष कहते हैं। इस महीने में हेमंत ऋतु का प्रभाव रहता है। अमूमन ये मिड ऑफ दिसंबर से या मोटे तौर से ये जो पौष का महीना है ये दिसंबर और शुरुआती जनवरी में प्रभावशाली होता है और ये समय होता है हेमंत ऋतु का, इसीलिए इस समय ठंडक काफी ज्यादा रहती है। इस महीने में सूर्य अपने विशेष प्रभाव में रहता है। ऐसा हमारे शास्त्र कहते हैं कि सूर्य साल में दो बार स्पेशल इफेक्ट में आ जाता है। एक होता है अप्रैल मई का समय जब सूर्य सर्वाधिक ताकतवर होता है, और एक होता है दिसंबर जनवरी का समय जब सूर्य की रोशनी हमारे शरीर के लिए, हमारे जीवन के लिए बहुत फायदेमंद होती है। तो इस महीने में सूर्य अपने विशेष प्रभाव में रहता है और इस महीने में मुख्य रूप से सूर्य देव की उपासना ही फलदायी होती है, सूर्य देव की उपासना ही अच्छी मानी जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस महीने में सूर्य ग्यारह हजार रश्मियों के साथ यानी ग्यारह हजार किरणों के साथ व्यक्ति को ऊर्जा और स्वास्थ्य प्रदान करते हैं। इस महीने में जिस चीज की सर्वाधिक आवश्यकता होती है वो चीज है प्रकाश और धूप।
धूप की रोशनी और धूप की गर्माहट दोनों की जरूरत इस महीने में सर्वाधिक होती है। इसीलिए सूर्य 11 सहस्त्र रश्मियों के साथ यानी 11,000 किरणों के साथ व्यक्ति को ऊर्जा भी देते हैं और स्वास्थ्य भी देते हैं। पौष के महीने में, जो महीना आज से शुरू हुआ है, अगर आप नियमित रूप से सूर्य की उपासना करें, अगर आप इस समय में रेगुलरली सूर्य की पूजा करें तो साल भर आप स्वस्थ रहेंगे और साल भर आप संपन्न रहेंगे। आपके स्वास्थ्य में और आपकी संपन्नता में समस्या नहीं होगी। इस बार जो पौष का महीना है वो 23 दिसंबर से शुरू हो रहा है, यानी आज से शुरू हो रहा है और 21 जनवरी तक ये पौष का महीना चलता रहेगा। तो पौष का महीना बड़ा महत्वपूर्ण महीना है और मोटे तौर से इस महीने में भगवान सूर्य की उपासना की जाती है, उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए, अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त करने के लिए, अच्छा जीवन प्राप्त करने के लिए। अब ये जानते हैं कि किस तरीके से पौष के महीने में सूर्य देव की उपासना करनी चाहिए। क्या तरीका होगा? रोज सवेरे स्नान करने के बाद सूर्य को जल अर्पित करें। एक तो नित्य प्रातः स्नान जरूर करें, हल्के गुनगुने पानी से नहाएं या गर्म पानी से नहाएं, जैसा भी संभव हो, लेकिन रोज सुबह स्नान करें और स्नान करने के बाद सूर्य भगवान को जल अर्पित करें। तांबे के पात्र से यानी तांबे के लोटे से जल दें, जल में जरा सी रोली मिलाएं और जरा सा लाल फूल भी डालें। इसके बाद जब आप जल चढ़ा लें तो सूर्य का मंत्र है ओम आदित्याय नमः। ओम आदित्याय नमः, इस मंत्र का कम से कम 108 बार आपको जप करना है। और ये काम आप नित्य प्रातः करेंगे, रोज सवेरे करेंगे, सूर्य देव की पूजा भी होगी, आपका मान सम्मान, नाम और यश भी बढ़ेगा, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा होगा और आपको धन संपत्ति की समस्या परेशान नहीं करेगी। इस महीने में नमक का सेवन कम से कम करना चाहिए, क्योंकि नमक का ज्यादा सेवन करने से इस समय में ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है। तो जहां तक संभव हो पौष के महीने में नमक का सेवन कम से कम करें तो ज्यादा अच्छा होगा। हर महीने के कुछ पथ्य हैं, कुछ अपथ्य हैं, यानी हर महीने में कुछ चीजें खानी चाहिए, कुछ काम करने चाहिए, कुछ चीजें नहीं खानी चाहिए और कुछ काम नहीं करने चाहिए। तो पौष के महीने में खाने पीने में और जीवनचर्या में, अपने लाइफ रूटीन में किस तरह की सावधानी रखनी चाहिए और किन बातों का ख्याल रखना चाहिए वो भी जान लेते हैं।
खाने पीने में मेवे और स्निग्ध चीजों का इस्तेमाल करें। जो ड्राई फ्रूट्स हैं इनका प्रयोग करना सबसे ज्यादा अच्छा होगा खाने पीने में ड्राई फ्रूट्स का। और जो तेल वाली चीजें हैं, ऑयली चीजें हैं, इसका मतलब ये नहीं कि तेल पीने लगिए। जिन चीजों में थोड़ा ऑयल का कंपोनेंट होता है, जैसे तिल है, बादाम है, मूंगफली है, मेवे और स्निग्ध चीजों का इस्तेमाल करना इस महीने में अच्छा होगा। चीनी की बजाय गुड़ का सेवन करना चाहिए। चीनी वैसे भी बहुत फायदेमंद नहीं है, मैं अक्सर कहता हूं कि थ्री वाइटनर्स बहुत फायदेमंद नहीं होते, तो चीनी के बजाय इस महीने में गुड़ का सेवन करें। अजवाइन, लौंग और अदरक, ये तीन चीजें ऐसी हैं जिनका प्रयोग अगर पौष के महीने में किया जाए तो आपका स्वास्थ्य बेहतर होता चला जाएगा। इस महीने में ठंडे पानी का प्रयोग नहीं करना चाहिए, यानी ठंडे पानी से नहाना, ठंडे पानी का इस्तेमाल कम करना चाहिए। स्नान में गड़बड़ी नहीं करनी चाहिए कि आज नहाया कल नहीं नहाया परसों नहाया, तो स्नान में गड़बड़ी ना करें। और अत्यधिक खाना ठूंस करके मत खाएं, अत्यधिक खाना भी खराब होगा। ठंडे पानी का प्रयोग, स्नान में गड़बड़ी और अत्यधिक भोजन करना इस महीने में खतरनाक हो सकता है, इसका ध्यान रखिए। इस महीने में बहुत ज्यादा तेल घी का प्रयोग भी करना नहीं चाहिए। अगर आपको ऑयल की जरूरत है शरीर में तो आप ड्राई फ्रूट्स खाइए, मेवे खाइए, तिल खाइए, मूंगफली खाइए, लेकिन बहुत ज्यादा तली भुनी चीजों का प्रयोग अगर आप ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा। तो पौष मास के खान पान के और जीवनचर्या के नियम क्या हैं ये तो आपने समझ लिए। अब ये समझिए कि जो पौष का महीना आज से शुरू हो रहा है उसकी सबसे महत्वपूर्ण बातें क्या हैं, उसकी सबसे इंपॉर्टेंट बातें क्या हैं। इस महीने में मध्यरात्रि की जो साधना है वो बड़ी अच्छी मानी जाती है। पौष के महीने में अगर आप मध्यरात्रि की साधना करें, रात में 11 बजे से 1 बजे के बीच वाली साधना, ध्यान या उपासना करें तो ये तुरंत फलदायी होगी, तुरंत आपके लिए फायदेमंद होगी। तो रात के समय में पौष के महीने की रातें थोड़ी लंबी होती हैं, बृहस्पति की ऋतु होती है, हेमंत ऋतु, इसीलिए अगर आप मध्यरात्रि में पौष के महीने में साधना करते हैं तो ये साधना करना आपके लिए बहुत फलदायी होगा, बहुत अच्छा होगा।
इस महीने में गर्म वस्त्रों का और नए अनाज का या अनाज का दान करना भी काफी उत्तम होता है। अगर इस महीने आप निर्धनों को कंबल का, शॉल का, गर्म कपड़ों का दान करते हैं या अनाज का दान करते हैं तो ये बहुत उत्तम होता है। इसके परिणाम बेहद शुभ होते हैं। इस महीने में लाल और पीले रंग के वस्त्रों का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप इस महीने में लाल और पीले रंग का इस्तेमाल करें तो इससे आपके भाग्य में वृद्धि होगी, इससे आपके भाग्य में सुधार होगा। इस महीने में घर में कपूर की सुगंध का प्रयोग भी करना चाहिए। इससे आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा बना रहेगा। अगर अपने घर में कपूर की सुगंध का इस्तेमाल आप करते हैं तो निसंदेह आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा। आपको cold कफ की, मानसिक अशांति की, मानसिक तनाव की समस्या परेशान नहीं करेगी।